ASSALAMU ALAIKUM friends, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to FH2 classes. English की जो सीरीज़ हम लोगों ने स्टार्ट की है इंग्लिश ग्रामर की, उसमें आज हम लोग टेंसेस देखेंगे कि टेंसेस कितने टाइप के हैं और जो टेंसेस का अगर कन्वर्जन करना है या आइडेंटिफाई अगर आपको करना है टेंसेस को तो किस तरह से करना है, आज हम लोग क्या, इस video में ये सारी बातें देखेंगे। देखिए जो मेन टेंसेस है वो कितने टाइप के हैं, तीन टाइप के हैं। कौन कौन से हैं वो? PRESENT TENSE, PAST TENSE और फ्यूचर टेंस। ये तीन टाइप के जो टेंसेस है ये बहुत ही मेन है, मतलब ये सबसे जो मेन टाइप है उसमें तीन है और इनके जो सब टाइप है वो चार चार है। मतलब PRESENT TENSE के अंदर आपको चार टाइप मिल जाएंगे, जैसे present, simple PRESENT TENSE, present continuous tense, present perfect tense और चौथा होगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। इस तरह से पास्ट में आपको तीन टाइप, चार टाइप मिलेंगे, past, simple past tense, past continuous tense, past perfect continuous tense और पास्ट परफेक्ट टेंस। सेम आपको फ्यूचर टेंस में भी चार टाइप मिल जाएंगे, future, simple future tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो इस तरह से आपको यहाँ पर चार चार टाइप देखने को मिलेंगे हर एक मेन टाइप के बीच में। यानी इस तरह से आपके टोटल कितने हो जाएंगे, फिर तीन टाइप के मेन टेंसेस हो जाएंगे और उसमें चौथा आपका जो होगा वो, चौथा टाइप होगा, सॉरी तीन टाइप के मेन होंगे, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, और उसके सब टाइप अगर देखेंगे आप हर एक के अंदर चार चार, तो इस तरह से टोटल जो टेंसेस हो जाएंगे वो आपको देखने को मिलेंगे बारह टाइप। अब इनको कैसे आइडेंटिफाई करना है, इनको किस तरह से पहचानना है या कौन से टेंस में कौन से वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है, आज हम इस video के अंदर पहले सारे इसके जो फॉर्मूलेज हैं किस तरह से पहचानना है वो देखेंगे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट video में इंशाअल्लाह ताला किस तरह से कन्वर्ट करना है एक टेंस से दूसरे टेंस के अंदर वो देखेंगे। तो पहले आज हम पूरे टेंसेस को जो है कि हर टेंस की क्या पहचान है, हर टेंस की पहचान क्या है, आज हम इस video में सीखेंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम टेंस लेते हैं PRESENT TENSE के। PRESENT TENSE के जितने भी टाइप है सब type, simple PRESENT TENSE, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो ये आज हम इस video के अंदर देखेंगे।
तो चलिए पहले हम लोग देखते हैं कि टेंस क्या है, टेंस का मतलब क्या होता है, जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ के सेंटेंस होते हैं वो क्या इंडिकेट करते हैं, हमें उनसे किस तरह की मालूमात हासिल होती है। आज पहले हम लोग उसका इंट्रोडक्शन लेंगे। ओके, अब टेंस क्या है देखिए, Tense is a grammar term used to indicate whether a sentence or verb is an action in the past, the present or the future. यानी present term grammar sorry present sorry tense जो है वो ग्रामर की ऐसी टर्म है जो हमको ये बताती है कि जो सेंटेंस है यानी जो जुमला है या तो जो वर्ब है जो फेल का इस्तेमाल किया जा रहा है तो उसमें जो काम हो रहा है वो एक्शन या वो काम जो है वो पास्ट में हुआ था यानी ज़माने माजी में हुआ था, प्रेजेंट में चल रहा है यानी ज़माने हाल में चल रहा है, या फिर वो फ्यूचर में होगा यानी ज़माने मुस्तकबिल में होगा। तो टेंस की वजह से हमको क्या पता चलता है? टेंस की वजह से हमको ज़माने का पता चलता है कि कौन से ज़माने में कौन से कार में काम हुआ था। जैसे कि अगर हम हिंदी में देखें तो वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल, इस तरह से। वर्तमान काल यानी क्या? PRESENT TENSE यानी ज़माने हाल। भूतकाल यानी क्या? पास्ट टेंस यानी ज़माने माजी। और भविष्य काल यानी क्या? फ्यूचर टेंस यानी ज़माने मुस्तकबिल। तो टेंस क्या है? Tense is a grammar term used to indicate whether a sentence or verb is an action in the past, the present or the future. यानी ऐसा टर्म जो ये बताता है कि जो काम हुआ है वो पास्ट में हुआ था यानी ज़माने माजी में हुआ था, या अभी प्रेजेंट में चल रहा है, या तो फिर वो फ्यूचर में होने वाला है। तो इस तरह का जो वर्ब है या इस तरह का जो टर्म है उसे क्या कहा जाता है? टेंस कहा जाता है। मतलब ये जो अगर इंग्लिश ग्रामर अगर आप स्पीकिंग भी देखेंगे तो उसके हिसाब से जो टेंसेस है वो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों? क्योंकि अगर हमको कोई जुमला बोलना है, अगर मुझे बोलना है कि मैं, मैंने आम खाया, यानी मैंने खा चुकी ना आम, तो अब मैंने इसको हिंदी में तो एकदम आसानी से बोल दी हूँ मैंने आम खाया, लेकिन अब अगर मुझे इसको इंग्लिश में बोलना है तो मुझे मालूम होना चाहिए ना कि मुझे कौन से टेंस का इस्तेमाल करना होगा या उस टेंस के उसूल क्या हैं, उसके रूल्स क्या हैं, वहाँ पर कौन सा हेल्पिंग वर्ब आएगा, किस तरह से मैं अपनी बात को सामने वाले तक कह पाऊँगी कि मैं ज़माने माजी की बात कर रही हूँ यानी मैं पास्ट टेंस की बात कर रही हूँ। तो देखिए टेंसेस की वजह से ही जो इंग्लिश स्पीकिंग है या इंग्लिश में हम जो बातचीत करते हैं सामने वाले को समझ में आती है कि ज़माने हाल की बात हो रही है, ज़माने मुस्तकबिल की बात हो रही है या ज़माने माजी की बात हो रही है। तो टेंसेस स्पोकन इंग्लिश का बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है। ऐसा समझिए उसकी जो मेन बेसिक है या उसकी बैकबोन है वो टेंसेस। बिना विदाउट टेंस इन्फॉर्मेशन आप ना तो स्पोकन इंग्लिश कर सकते हैं ना ही आप इंग्लिश को समझ सकते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं और आगे क्या है। अब हम एक एक टेंसेस को और उसके जो सब टाइप्स हैं, जैसे तीन टेंसेस है मेन हमने देखे कौन कौन सा टेंस है, PRESENT TENSE, PAST TENSE और फ्यूचर टेंस। अब इसमें जो सब टाइप्स है जो गिवन है, हर एक टेंस के अंदर चार जो है वो सब टाइप गिवन है, तो हम क्या करेंगे डिटेल में उनकी मालूमात देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर पहला क्या है आप देख सकते हैं, सिंपल PRESENT TENSE। क्या है फर्स्ट वाला यहाँ पर, सिंपल PRESENT TENSE। अब सिंपल PRESENT TENSE क्या है, देखिए, तो चलिए फर्स्ट वाला हम लोग देखते हैं simple present tense. Simple present tense indicate an action which happen in the present but it isn't necessary for actions to happen right now. Simple present tense indicate unchanging situations, general truth, scientific facts, habit and fixed. अब क्या है सिंपल PRESENT TENSE? के सिंपल PRESENT TENSE क्या इंडिकेट करता है? ऐसा एक्शन जो प्रेजेंट में हुआ है, जो ज़माने हाल में हुआ था है, कि ज़माने हाल की तो बात बताता है वो, बराबर। और क्या बताता है? Simple present tense indicates unchanging situations, general truth, यानी ऐसी सिचुएशन जिनको हम चेंज नहीं कर सकते, यानी ऐसी सिचुएशन जिनको हम चेंज नहीं कर सकते, जैसे sun rises in the east, यानी सूरज कहाँ से निकलता है? ईस्ट से निकलता है। इसको हम चेंज कर सकते हैं क्या? नहीं। तो जब भी ये बात बोली जाएँगी इसको हम सिंपल PRESENT TENSE में ही बोलेंगे, बराबर। जनरल ट्रूथ, यानी अगर कोई जनरल ट्रूथ है उसको भी हम सिंपल PRESENT TENSE में बोलेंगे। कोई साइंटिफिक फैक्ट्स है, जैसे कुछ इन्वेंशन हुई है, कुछ हुआ है, तो उसको भी हम कहाँ, कौन से टेंस में बोलेंगे? सिंपल PRESENT TENSE में बोलेंगे। अगर कोई हैबिट है किसी की तो उसको भी PRESENT TENSE simple PRESENT TENSE में बोला जाएगा। या कोई चीज़ फिक्स्ड है, जैसे अनचेंजिंग सिचुएशन और फिक्स्ड अगर हम लेंगे तो एक ही बात हो जाएँगी कि कोई चीज़ अगर फिक्स्ड है वो बदल नहीं सकती, तो भी हम वहाँ पर सिंपल PRESENT TENSE का इस्तेमाल करेंगे। तो सिंपल PRESENT TENSE क्या इंडिकेट करता है? Which happen in the present, यानी ऐसी बातें या ऐसी चीज़ें जो प्रेजेंट में या ज़माने हाल में हुई है। उसके साथ साथ जो जनरल ट्रूथ है, अनचेंजिंग सिचुएशन है, साइंटिफिक फैक्ट्स है, हैबिट है, ये सारी बातें भी कहाँ पर बताई जाती हैं? सिंपल PRESENT TENSE के अंदर। ओके, क्या है ये? फिक्स्ड अरेंजमेंट्स हैं और फ्रिक्वेंटली ऑकरिंग इवेंट्स है, यानी ऐसी अरेंजमेंट जो फिक्स है, जो हमको करनी ही है, ऐसी कोई अरेंजमेंट की बात अगर हम कर रहे हैं, या कोई फ्रिक्वेंटली ऑकरिंग इवेंट्स यानी जो बार-बार अगर कोई चीज़ होती है तो भी हम उसे क्या करेंगे, जैसे अर्थ रोटेट्स, तो ज़मीन घूमती रहती है, वो फ्रिक्वेंटली ऑकर होती है ये चीज़, ये जो इवेंट है, तो वहाँ पर भी हम कौन से टेंस का इस्तेमाल करेंगे? सिंपल PRESENT TENSE का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए प्रेजेंट, नेक्स्ट वाला है, सेकेंड वाला प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में क्या है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस कब हम इस्तेमाल करते हैं? Present continuous tense indicate an action which is in progress at the time of speaking और एट द प्रेजेंट टाइम। यानी अगर हम किसी ऐसी बात का जिक्र कर रहे हैं, जब हम उसकी बात कर रहे हैं, उस काम की या उस बात की जो भी हम बोलने जा रहे हैं, अगर वो इन प्रोग्रेस यानी अभी वो काम शुरू है, अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, या तो फिर at the, at the time of speaking और एट द प्रेजेंट टाइम यानी बात करने के टाइम पर भी अगर वो काम चालू है। जैसे सपोज आप खाना खाते बैठे हो, कोई आ गया, तो आप खाना खा रहे हो तब कोई आया, यानी वो प्रोग्रेस में है ना, ओके। या फिर एट द प्रेजेंट टाइम, या तो फिर ज़माने हाल में अगर वो काम जारी है, चालू है, तो उसको कौन से टेंस में हम बताएंगे? प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में बताएंगे। यानी ऐसा काम जब बात करने के दौरान या PRESENT TENSE के अंदर प्रेजेंट टाइम पर वो काम चल रहा था, इन प्रोग्रेस था, ख़त्म नहीं हुआ था। इन प्रोग्रेस यानी क्या, वो काम ख़त्म नहीं हुआ था जब उसकी बात की जा रही थी, या प्रेजेंट टाइम में वो काम चालू था, ओके। तो ऐसे जो बात है या ऐसे जो काम है इनको हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में बताएंगे, ओके। नेक्स्ट वाला है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस देखिए क्या है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कब हम इस्तेमाल करेंगे? Present perfect tense is used to express an event that started in the past and the impact of the event is now continuing, or a long running event that started in the past and is still and is still going on. यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल कब इस्ते-, कब करेंगे? This is tense is used to express actions. अब देखिए प्र-, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल कब करेंगे? Express an event that started in the past, यानी ऐसा इवेंट जो पास्ट में स्टार्ट हुआ था and the impact of the event is now continuing. यानी ऐसा काम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यानी ऐसा काम जो कि पास्ट में हुआ था लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है, उसका जो असर है वो अभी भी बाकी है। तो ऐसे बात को अगर हमको बताना है तो हम कौन से टेंस में बताएंगे उसको? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। लेकिन यहाँ पर जो काम है वो मुकम्मल हो चुका होता है। प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की बात अगर हम करते हैं तो वहाँ पर काम जारी रहता है, लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अंदर क्या है कि पास्ट में कुछ काम अगर हुआ था, सिर्फ उसका इम्पैक्ट अगर अभी है, तो ऐसे टेंस को हम कह-, अ, कौन से इसमें बताएंगे? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। लेकिन यहाँ पर काम जो है वो मुकम्मल हो चुका होता है, कंप्लीट हो चुका होता है, बराबर। तो ऐसे टेंस को हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बताएंगे, ओके। अब यहाँ पे, अ, this tense is use to express actions completed recent past, यानी ऐसे एक्शन या ऐसे काम को बताया जाता है जो रिसेंटली हुए हैं, रिसेंटली कंप्लीट हुए हैं, यानी उसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो ऐसे काम को बताने के लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करेंगे, यानी काम मुकम्मल हो चुका होता है लेकिन उसको ज़्यादा टाइम नहीं होता है। ऐसे काम को बताने के लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करेंगे, ओके। अब यहाँ पर है present continuous tense, sorry present perfect continuous tense, last one है ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस।
अब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल हम कब करते हैं? Present perfect continuous tense indicates that something started in the past and is continuing at the present time. यानी ऐसा काम या ऐसी चीज़ जो पास्ट में स्टार्ट हुई थी लेकिन अब तक प्रेजेंट में वो चल रही हैं। तो ऐसी चीज़ जैसे I have been studying since last five years या last ten years of UPSC. अगर ऐसा कुछ सेंटेंस हमको बोलना है कि मैं यूपीएससी की पढ़ाई पिछले पाँच सालों से कर रही हूँ, यानी काम कब स्टार्ट हुआ था? पाँच साल पहले या चार साल पहले, दो साल पहले या एक साल पहले, जो भी है, लेकिन वो काम अगर अभी तक चल रहा है प्रेजेंट में भी, तब हम वहाँ पर कौन से टेंस का इस्तेमाल करेंगे? Present perfect continuous tense. Okay, जैसे I have been working in this institute from last three years, यानी पिछले तीन सालों से मैं इस इंस्टीट्यूट में काम कर रही हूँ, यानी तीन साल पहले मैंने स्टार्ट किया था लेकिन वो काम अभी भी जारी है, ख़त्म नहीं हुआ। तो ऐसे टेंस को क्या कहा जाएगा? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस कहा जाएगा। तो हमने यहाँ पर देखे जो मेन टेंस है कितने टाइप के हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। फिर प्रेजेंट टेंस के हमने चार सब टाइप देखे कि सिंपल प्रेजेंट टेंस यानी कौन सा जुमला या कौन सा टेंस ऐसा जो कि अभी ज़माने हाल की बात करता है, यानी काम अभी ज़माने हाल में कंप्लीट हुआ है, या किसी ट्रूथ की, किसी फैक्ट्स की ऑन गोइंग सिचुएशन है अगर, तो वहाँ पर present continuous tense, sorry on going situation continuous में आएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के अंदर हम कौन से जुमले की बात करेंगे या कौन से टेंस होगा उसके अंदर, ऐसा टेंस जहाँ पर अगर उस जुमले की बात की जा रही है या उस काम की जब बात की जा रही है तब वो काम अभी भी शुरू है, ख़त्म नहीं हुआ। परफेक्ट टेंस के अंदर कुछ वक्त पहले ही काम ख़त्म हुआ था, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में यानी कुछ वक्त पहले काम शुरू किए थे लेकिन वो काम अभी तक जारी है, ख़त्म नहीं हुआ। तो ये हो गए हमारे प्रेजेंट टेंस और उसके सब टाइप्स। अब इनके रूल्स और इनके कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग देख लेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस के देखेंगे। अब देखिए, आप देख सकते हैं आपके सामने एक बॉक्स है, टेंसेस फार्मूला एंड एग्जाम्पल। यानी अगर आपको टेंसेस याद रखने हैं या आपको टेंसेस अगर पहचानना है, आइडेंटिफाई करना है, या अगर टेंसेस का कन्वर्जन करना है, जैसे सिंपल प्रेजेंट से सिंपल पास्ट में जाना है या प्रेजेंट से कंटिन्यूअस में, सिंपल प्रेजेंट से प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाना है, प्रेजेंट परफेक्ट में जाना है, तो इसके लिए हमको इसके रूल्स मालूम होना चाहिए, इसके फॉर्मूले मालूम होने चाहिए कि क्या-क्या changes according to tenses sentence के अंदर, जुमले के अंदर किए जाते हैं, वहाँ पर वर्ब्स का कौन से फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, टेंसेस को समझने के लिए या टेंसेस को सही तरीके से करने के लिए आपको वर्ब्स की तीनों जो फॉर्म है, तीन शक्लें जो हैं V one, V two and V three, बराबर, ये तीनों भी आपको याद होनी चाहिए, तभी आप जो है सही तरीके से टेंसेस का कन्वर्जन कर पाएंगे या उसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे। ये बेसिक है टेंसेस के लिए। तो देखिए यहाँ पर अभी हमारे सामने मौजूद है simple present tense. Simple present tense का क्या फॉर्मूला है, देखिए कि सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट यानी क्या होता है, काम करने वाला। सब्जेक्ट यानी क्या, काम करने वाला, जो भी काम कर रहा है उसे हम सब्जेक्ट कहेंगे। सब्जेक्ट होगा, उसके बाद क्या होगा, वर्ब की पहली शक्ल होगी यानी फर्स्ट फॉर्म होगा वर्ब का। अब अगर वो सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ अगर आ रहा है वर्ब, मतलब जो सब्जेक्ट है अगर वो सिंगुलर थर्ड पर्सन की बात की जा रही है तो वहाँ पर एस या ई एस ऐड होगा, प्लस वहाँ पर होगा ऑब्जेक्ट। जैसे देखिए यहाँ पर शी क्या है, शी है सब्जेक्ट और शी जो है वो सिंगुलर थर्ड पर्सन है। थर्ड पर्सन यानी क्या, अब फर्स्ट पर्सन यानी जब मैं खुद की बात कर रही हूँ तो मैं फर्स्ट पर्सन। सेकेंड पर्सन यानी क्या, जब सुनने वाला मेरे सामने मौजूद है, बराबर, यानी जिससे मैं बात कर रही हूँ अगर वो मेरे सामने मौजूद है, जैसे यू, अगर मैं यू का इस्तेमाल कर रही हूँ तो यानी मैं जिससे कह रही हूँ वो मेरे सामने मौजूद है, तो वो हो जाएगा सेकेंड पर्सन। और थर्ड पर्सन यानी क्या, जब आई एंड you मिलकर किसी थर्ड, किसी तीसरे इंसान की बात कर रहे हैं जो कि गायब है, जो हमारे सामने मौजूद नहीं है, तो ऐसे इंसान को कहा जाएगा थर्ड पर्सन। तो अगर PRESENT TENSE के अंदर subject singular and third person है, यानी जो मौजूद नहीं है जब उसकी बात हो रही है, तो वहाँ पर वर्ब के साथ एस या ई एस लगेगा। जैसे she subject हो गया, थर्ड पर्सन है क्योंकि शी यानी वो, अब वो मैं कब कहूँगी, जब वो मेरे सामने मौजूद नहीं होंगी तब कहूँगी ना वो। अगर वो मेरे सामने मौजूद है तो मैं उसे यू कहूँगी। ओके, तो जो थर्ड पर्सन सिंगुलर है वो कौन कौन से हैं, शी, ही एंड it, ये तीन हैं, ही, शी एंड it. ये जो तीन है ये क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है। ये जब भी आएंगे जुमले के अंदर एज अ सब्जेक्ट तो इनके साथ वर्ब की है फर्स्ट फॉर्म और उसमें एस या ई एस ऐड करना है, ये मेन रूल है। ओके, तो यहाँ पर अभी हम देखेंगे she subject हो गया, अब गो जो है वो मेन वर्ब है, गो क्या है, मेन वर्ब है। अब शी यहाँ पर जो है वो सिंगुलर थर्ड पर्सन आने की वजह से हमने गो में ई एस ऐड कर दिए। She goes to school by bus, तो इस तरह से इसका फॉर्मेट होगा, यानी सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब यानी we one verb का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद उसमें एस या ई एस ऐड करना है। कब करना है, जब वहाँ पर सिंगुलर थर्ड पर्सन की बात की जा रही है। फिर ऑब्जेक्ट यानी जिस पर काम किया जा रहा है या जिसके ज़रिए काम किया जा रहा है, जैसे she goes to school, she subject हो गया, गोज यानी वो जा रही है, वो जाती है, वर्ब हो गया, और किसके ज़रिए, बस के ज़रिए, तो बस जो है यहाँ पर ऑब्जेक्ट होगी। ओके, तो इस तरह से ये सिंपल PRESENT TENSE का फॉर्मूला आपको याद रखना है, subject plus V one plus object, इस तरह से ये फॉर्मूला है इसका।
अब नेक्स्ट क्या है यहाँ पर present continuous tense. Present continuous में क्या है, सब्जेक्ट होगा प्लस एम is या आर हेल्पिंग वर्ब का हम इस्तेमाल करेंगे। अब एम is are का इस्तेमाल कैसे करना है, देखिए आई के साथ हमेशा एम आता है और अगर सिंगुलर की बात हो रही है तो एस आएगा, जैसे ही she it अगर आता है, ही शी और इट अगर आता है तो वहाँ पर इसकी बात होगी, और अगर प्लूरल आता है तो वहाँ पर आर का इस्तेमाल होगा। ओके, तो यहाँ पर इन तीन हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना है। क्या है, सब्जेक्ट प्लस एम is या आर का इस्तेमाल करना है, प्लस वर्ब में आपको I N G add करना है। वर्ब में क्या ऐड करना है हमें, वहाँ पर प्रेजेंट सिंपल PRESENT TENSE के अंदर अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर की बात हो रही थी तभी हम वर्ड के अंदर एस या ई एस लगा रहे थे, और वर्ब एन नहीं तो हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे ओनली। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में क्या चेंज होगा, सब्जेक्ट के बाद हमको हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, यानी अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो इज का इस्तेमाल करना है, प्लूरल है तो आर का इस्तेमाल करना है, और आई अगर है तो एम का इस्तेमाल करना है। उसके बाद क्या करना है, वर्ब में आपको I N G add करना है और हमारा जो ऑब्जेक्ट रहेगा जिस पर काम किया जा रहा है वो एज इट इज़ होगा। तो देखिए she goes to school by bus, उस जुमले का कन्वर्जन कैसे होगा यहाँ पर उस सेंटेंस का, शी है, उसके बाद हमको हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करना है, हमने इसका इस्तेमाल किए। क्यों इसका इस्तेमाल किए, क्योंकि शी जो है वो सिंगुलर है। अब गो जो है वो मेन वर्ब है। अब हमको क्या करना है, आप अगर फॉर्मूले में देखेंगे तो वर्ब के साथ आपको I N G add करना है। तो she is going, then जो हमारा ऑब्जेक्ट है as it is to the school by bus, इस तरह से इसका फॉर्मेट होगा। तो ये फॉर्मूले अगर आपको याद हो जाएंगे तो आप आइडेंटिफाई भी कर पाएंगे और कन्वर्जन भी अच्छे से कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है नेक्स्ट वाला। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में क्या फॉर्मेट है उसका देखिए, सब्जेक्ट प्लस हैज़ या have plus verb की तीसरी शक्ल आएंगी और वहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा, यानी सब्जेक्ट सब्जेक्ट की जगह पर होगा। अब हमको वहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में हम am is are helping verb का इस्तेमाल कर रहे थे। परफेक्ट के लिए हमको हैव या हैज़ का इस्तेमाल करना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। अब हैज़ का भी इस्तेमाल होगा, सिंगुलर के साथ जो है वो हैज़ का इस्तेमाल होगा, और अगर प्लूरल की बात की जा रही है, एक से ज़्यादा अगर है सब्जेक्ट के अंदर एक से ज़्यादा की बात की जा रही है तो वहाँ पर हैव का इस्तेमाल होगा। अब हम कंटिन्यूअस के अंदर वर्ब में I N G add किए थे, यहाँ पर हमको वर्ब का तीसरा फॉर्म इस्तेमाल करना है। देखिए वर्ब के तीनों फॉर्म याद होना आपको बहुत ज़रूरी है। ओके, तो यहाँ पर वर्ब की तीसरी शक्ल यानी थर्ड फॉर्म यहाँ पर इस्तेमाल होगा और जो ऑब्जेक्ट होगा वो एज इट इज़ उसकी जगह पर होगा। अब देखिए she goes to school, अब इस वाले जुमले को कन्वर्जन अगर हम करते हैं तो यहाँ पर कैसे आएगा, शी हो गया, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हमने अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट अगर लगाते हैं हम तो सिंगुलर है, इसके लिए हैज़ होगा परफेक्ट टेंस के अंदर। वर्ब की तीसरी शक्ल यानी तीसरा फॉर्म थर्ड फॉर्म, तो गो फर्स्ट है, वेंट सेकंड है और गॉन थर्ड है, तो वी थ्री का हमको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। Then object as it is go sorry to school by bus. तो इसका जो फॉर्मेट है वो किस तरह से होगा, सब्जेक्ट प्लस हैव या has plus V three and plus object. तो इस तरह से आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। अब देखिए इसके बाद है present perfect continuous tense, last वाला है ये present perfect continuous tense. Last means present tense के जो चार टाइप है उसमें ये चौथा आखिरी वाला है। ओके, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में क्या होता है, सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट रहेगा, शुरुआत में हमेशा सब्जेक्ट ही आएगा यानी काम करने वाला। अब यहाँ पर देखिए अगर आप उसके नाम पर गौर करेंगे, परफेक्ट भी है कंटिन्यूअस भी है, इन दोनों को हमने अलग अलग देख चुके कि परफेक्ट के क्या रूल हैं कि हैव या हैज़ का इस्तेमाल होगा प्लस वी थ्री का इस्तेमाल होगा, लेकिन साथ में कंटिन्यूअस भी है। कंटिन्यूअस में हमने क्या देखे, कौन से हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होंगे, एम इज आर, प्लस हमने क्या देखे वर्ब में आई एन जी। लेकिन यहाँ पर हम दोनों, हमको इन दोनों का एडिशन कर देना है, मतलब दोनों को मिक्सअप कर देना है। यानी ऐसा जुमला जो जिसका जिस जो कुछ दिनों पहले स्टार्ट हुआ था काम लेकिन अभी तक वो जारी है, तो ऐसी चीज़ हमको बतानी है। तो परफेक्ट टेंस में कुछ दिन पहले स्टार्ट हुआ था, कंटिन्यूस यानी अभी तक चल रहा है। तो इसके लिए क्या है, सब्जेक्ट है, उसके बाद परफेक्ट टेंस का हम लेंगे हैव या हैज़, उसके बाद कंटिन्यूस भी लेना है यानी वर्ब में आईएनजी भी हमको ऐड करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, बीन का इस्तेमाल करेंगे। हैज़ या हैव के साथ हम बीन लगाएंगे, उसके बाद वर्ब में आईएनजी और फिर ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल होगा। यानी अगर इसका फॉर्मूला देखें तो किस तरह से आता है, सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज़ प्लस हमको आईएनजी लगाना है वर्ब में, इसके लिए हम बीन का इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद हम वर्ब में आईएनजी लगाएंगे और लास्ट में ऑब्जेक्ट यानी जिस पर काम किया जा रहा है वो होगा। देखिए सेंटेंस हम देखते हैं, शी गोज टू स्कूल, ये मेन सेंटेंस था, यानी शी उसकी जगह पर आ गया सब्जेक्ट की जगह पर। अब हैव या हैज़ हमको जोड़ना है, तो यहाँ पर सिंगुलर है शी, तो हम हैज़ का इस्तेमाल करेंगे, शी हैज़। अब हमको वर्ब में आईएनजी ऐड करना है कंटिन्यूअस के लिए, तो हम बीन की मदद लेंगे, शी हैज़ बीन, फिर गो में हम आईएनजी ऐड करेंगे तो ये होता है going, then object go school, sorry to school by bus. तो किस तरह से सेंटेंस बन गया ये, she has been going to school by bus. Okay, तो देखिए इस तरह से आपको ये फॉर्मूले याद रखने हैं। क्या है इसका फॉर्मूला, सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज़ प्लस बीन प्लस वर्ब में आईएनजी, उसके बाद आपको आपका लास्ट में ऑब्जेक्ट डालना है। सेंटेंस कुछ इस तरह से बनेगा, she has been going to school by bus. Okay, तो देखिए यहाँ पर एक बार हम लोग रिवाइज कर लेंगे कि PRESENT TENSE जो है, PRESENT TENSE के अंदर हम लोगों ने यहाँ पर उसके चार सब टाइप देखे, सिंपल PRESENT TENSE, प्रोग्रेसिव यानी कंटिन्यूअस टेंस, परफेक्ट टेंस और परफेक्ट प्रोग्रेसिव यानी, अ, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। सिंपल का क्या फॉर्मूला था? Subject plus V one plus object. उसका एग्जाम्पल अगर हम देखेंगे तो सब्जेक्ट ही आ गया, वी वन क्या है यहाँ पे ड्राइव्स, और ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पर अ कार, यानी ये सब्जेक्ट, ये वर्ब और ये ऑब्जेक्ट। ओके, अब सेकेंड वाला देखेंगे प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव यानी कौन सा? कंटिन्यूअस टेंस। उसका क्या फॉर्मेट देखे हमने, क्या फॉर्मूला देखे? सब्जेक्ट प्लस एम इज या आर में से कोई एक इस्तेमाल करना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब में आई एन जी और फिर ऑब्जेक्ट। अगर हम देखेंगे ही ड्राइव्स अ कार, अगर इसका चेंज हम देखेंगे तो सब्जेक्ट की जगह पर सब्जेक्ट है। उसके बाद हमको क्या करना है, एम इज आर कोई भी एक हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना है। तो स-, जो ही है वो सिंगुलर है, इसके लिए हम इसका इस्तेमाल करेंगे। वर्ब में हमको आई एन जी लगाना है, यहाँ पर वर्ब जो था वो ड्राइव था, तो उसमें आई एन जी अगर हम लगाएंगे तो वो ड्राइविंग बन जाएगा। ऑब्जेक्ट क्या था यहाँ पर, कार था, तो a car as it is आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद अगर परफेक्ट टेंस में कन्वर्जन करना है तो कैसे करेंगे हम लोग? परफेक्ट टेंस का क्या फॉर्मेट है, सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज़ देन वी थ्री और फिर ऑब्जेक्ट। यानी अभी ये जुमला जो दी-, अ, गी-, गिवन है हमको, अगर हम इसको देखेंगे कि ही ड्राइव्स अ कार, इसके हिसाब से अगर जाएंगे तो सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर, ही। अब हैव या हैज़ का इस्तेमाल करना है तो ही सिंगुलर है इसलिए हम हैज़ का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर वी थ्री का इस्तेमाल करना है, मेन वर्ब है ड्राइव, उसका जो वी थ्री यानी थर्ड फॉर्म जो होगा वो ड्राइवन होगा। उसके बाद अ कार जो है ये ऑब्जेक्ट है तो अ कार यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला आपको यहाँ पर देखना है। अब परफेक्ट प्रोग्रेसिव यानी परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का क्या फॉर्मेट हमने देखे थे, सब्जेक्ट होगा, हैव या हैज़ होगा। अब कंटिन्यूअस भी है, इसके लिए वर्ब में आईएनजी लगाना है तो हम उसकी मदद के लिए बीन का ले-, बीन का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद वर्ब में आईएनजी लगाएंगे और फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट एज इट इज़ होगा। तो देखिए यहाँ पर अगर इस जुमले का कन्वर्जन करते हैं तो सब्जेक्ट की जगह पर सब्जेक्ट आ गया ही, उसके बाद हमको हैव या हैज़ का इस्तेमाल करना है तो ही जो है वो सिंगुलर है, इसके लिए हैज़ का इस्तेमाल होगा। उसके बाद हमने क्या देखी, वर्ब में आई, वर्ब में आईएनजी लगाने से पहले हमको बीन लगाना है तो हैज़ बीन, उसके बाद ड्राइविंग, तो यहाँ पर आ जाएगा वर्ब में आईएनजी लगाने के बाद ड्राइविंग बन जाएगा और ऑब्जेक्ट उसकी जगह पर एज इट इज़ होगा, he has been driving a car, कुछ इस तरह से बनेगा। तो सिंपल का क्या फॉर्मूला है, subject plus V one plus object. Continuous का क्या है, सब्जेक्ट प्लस एम इज या आर में से किसी का इस्तेमाल करेंगे, वर्ब में आईएनजी लगाएंगे और ऑब्जेक्ट। परफेक्ट टेंस का क्या फॉर्मेट है, सब्जेक्ट होगा, हैव या हैज होगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, वी थ्री होगा और फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा।
उसके बाद परफेक्ट प्रोग्रेसिव का क्या है, सब्जेक्ट हैव या हैज़ का इस्तेमाल करेंगे, बीन लगाएंगे, उसके बाद वर्ब में आईएनजी होगा और फिर ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल होगा। तो इस तरह से हम लोगों ने आज टेंसेस क्या है वो देखे, कितने टाइप के टेंसेस होते हैं वो देखे, प्लस PRESENT TENSE के सब टाइप हमने देखे। पास्ट और फ्यूचर के जो टाइप है इंशाअल्लाह ताला हम लोग नेक्स्ट video में देखेंगे। उम्मीद करती हूँ ये जो video है ये आपको अच्छी लगी होंगी, पसंद आ रही होंगी, पसंद आई होंगी और जितने भी आपको कंसेप्ट यहाँ पर समझाई गई हैं, जो फॉर्मूले, जो फॉर्मेट आपको बताए गए हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो ये video अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, दूसरों तक भी शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए और दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।